तो आज हम देख रहे हैं 11th क्लास का फोर्थ चैप्टर प्राणी जगत एनिमल किंगडम। इससे पहले हमने थर्ड चैप्टर देखा जिसमें हमने पूरे पादप जगत के बारे में पढ़ लिया था, शैवाल, टेरिडोफाइट, ब्रायोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। किस तरीके से हमने उनको वर्गीकृत किया, क्या-क्या आधार लिया। उसी तरीके से अब हम पढ़ेंगे हमारा प्लांट एनिमल किंगडम यानी कि प्राणी जगत। अब आज जो हम भाग एक देख रहे हैं उसके अंतर्गत हम देखेंगे कि किस तरीके से जो प्राणी जगत है उसके वर्गीकरण करने के लिए क्या बेस लिया गया है, क्या आधार लिया गया है। तो चलिए बनिए रहिए मेरे साथ, इसको स्टार्ट करते हैं। वर्गीकरण का आधार। तो हम जब पादपों में वर्गीकरण कर रहे थे तो हमने तीन कैटेगरी देखी थी, है ना। इसी तरीके से जब प्राणी जगत को हम वर्गीकृत करेंगे तो इसको भी हमने कैटेगराइज किया है, यानी कि हमने इसके भी डिफरेंट डिफरेंट बेसिस लिए हैं जिसके अकॉर्डिंग हमने उन जो हमारे प्राणी हैं, जो जंतु हैं, उनको उस वर्ग में रखा गया है। तो हमने क्या आधार लिया है, बेसिकली हमने देखा है कि क्या उनके लक्षण हैं, किस तरीके से उनका शारीरिक संगठन है, किस तरीके से हम कहें कि उनकी सममिति है, या हम कहें कि क्या किस तरीके से वो रहन सहन करते हैं, इस आधार पे हमने क्या किया है, उनको वर्गीकृत किया है। तो जंतुओं को उनमें पाए जाने वाले क्या हैं, लक्षण, यानी कि जो उनमें फीचर्स पाए जा रहे हैं, जो उनमें लक्षण पाए जा रहे हैं, जो उनमें कैरेक्टर्स पाए जा रहे हैं, उनके आधार पे हम इनको अलग-अलग समूह में वर्गीकृत किया गया है। तो पहला जो वर्गीकरण का आधार था वो क्या है, शारीरिक संगठन, यानी कि किस तरीके से जो प्राणी है उनका शारीरिक संगठन हुआ है, मतलब वो बेसिकली किससे बने हैं, कोशिकाओं से बने हैं, ऊतकों से बने हैं, या उनका पूरा एक तंत्र विकसित हो चुका है, किस तरीके से उनका शारीरिक संगठन हुआ है। तो पहला जो है वो है कोशिकीय स्तर, यानी कि हम बात कर रहे हैं सेल्स, यानी कि सेल्स जो हैं वो किस तरीके से उस प्रॉपर जो प्राणी है या जीव है उसका शरीर बना रहा है, उसका संगठन बना रहा है। तो कोशिकीय स्तर का जो संगठन है, कुछ जीवों में सभी उपापचय क्रिया, यानी कि जो भी उसमें मेटाबॉलिज्म क्रियाएं हो रही है वो बेसिकली किससे संचालित हो रही है, सेल्स से हो रही है, कोशिकाओं से हो रही है। तो उपापचय क्रिया एक एवं अनेक, यानी कि एक कोशिकाएं भी उनकी उपापचय क्रियाओं के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकती है, या अनेक कोशिकाओं द्वारा भी उनका पूरा शारीरिक संगठन बन सकता है, जिसमें कि उनकी डिफरेंट डिफरेंट उपापचय क्रियाएं होती है। ठीक है, अर्थात इनमें जो स्तर है वो कैसा है, कोशिका स्तर है। यहाँ पर हम कुल मिलाकर के एक बात बोलें तो हम ये कह सकते हैं कि जब हम इन प्राणी जगत को आ, किसी तरह से वर्गीकृत कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आधार लिया गया है वो लिया गया है कोशिका स्तर, यानी कि किस तरीके की जो कोशिकाएं पाई जा रही है, एक कोशिकीय है, बहुकोशिकीय है, या किस तरीके से उनकी उपापचय क्रियाएं किन किन कोशिकाओं के द्वारा हो रही है। क्लियर है? तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है अमीबा और स्पंज। ठीक है, तो स्पंज और अमीबा का जो आ, वो है मतलब संगठन है वो कैसा है, कोशिकीय संगठन है। फिर हम देखते हैं उत्तक। उत्तक स्तर का संगठन यानी कि टिश्यूज के द्वारा। जब आपको पता ही है कि सेल्स जो है, है ना, सेल्स जब एग्रीगेट होती हैं तो एग्रीगेट यानी कि इकट्ठा होना, जब सेल्स एग्रीगेट होती हैं, कलेक्शन बनाती है, ग्रुप ऑफ सेल्स हम कहें तो उसको हम कहते हैं उत्तक, यानी कि कोशिकाओं का समूह। अब कोशिकाओं का समूह बनकर के एक उत्तक बना रहा है और इसी उत्तक के संगठन को देखते हुए हमने जीवों को वर्गीकृत किया है। तो कुछ जीवों में कोशिकाएं संगठित होकर उत्तकों के रूप में कार्य करती है। क्या करती है? उत्तकों के रूप में कार्य करती है। इसे उत्तक स्तरीय संगठन हम कह रहे हैं। यानी कि अब जो क्रियाएं हो रही है वो बेसिकली किसके द्वारा हो रही है? टिश्यूज के द्वारा, उत्तकों के द्वारा द्वारा। उसमें हम जब पहले देखा था तो हमने देखा था वहां पर कोशिकाओं के द्वारा किया गया है संगठन, और यहाँ पर कैसा किया गया है, कोशिकाओं का समूह बना करके उत्तक बनाया है और एक पर्टिकुलर जो टिश्यू है या उत्तक है वो उसकी क्रियाओं के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो इस तरह के जो प्राणी है वो उत्तकीय संगठन में रखे गए हैं। इसके एग्जाम्पल है प्लेटी हेलमिन्थीस, एनेलिडा, मोलस्का और ऑर्थोपोडा। ठीक है, फिर नेक्स्ट है हमारा अंग तंत्र। टिश्यूज होंगे तो धीरे धीरे क्या बनेगा, ऑर्गन सिस्टम बनेगा, है ना। तो और अंग तंत्र स्तरीय संगठन, अनेक जीवों में जो अंग है वो मिलकर क्या बनाते हैं, तंत्र। टिश्यूज से मिलकर ऑर्गन बनते हैं और ऑर्गन से मिलकर के पूरा ऑर्गन सिस्टम बनता है। तो अब जो भी क्रियाएं हो रही है वो एक पर्टिकुलर, जैसे जस्ट लाइक पाचन तंत्र हम बोल सकते हैं, ये क्या कर रहा है, बहुत सारे टिश्यूज मिलकर के एक तंत्र का निर्माण कर रहे हैं और उस तंत्र के द्वारा क्या हो रहा है, क्रियाएं संभव हो पा रही है उन प्राणियों में। तो अनेक जीवों में अंग मिलकर तंत्र के रूप में शारीरिक कार्य करते हैं, अर्थात प्रत्येक तंत्र एक विशिष्ट कार्य करता है। क्या बोला गया है, जैसे कि अभी मैंने बोला कि डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, या रेस्पिरेटरी सिस्टम जो हमारा श्वसन तंत्र है, ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, हमारे श्वसन क्रिया के लिए रिस्पॉन्सिबल है। यानी कि हम कह सकते हैं कि हर तंत्र का एक पर्टिकुलर वर्क है, हाँ है ना। तो इस आधार पे भी जंतुओं को वर्गीकृत किया गया है। फिर जैसे अब हम बोल सकते हैं, हमने देखा कोशिकीय स्तर पर, उत्तक स्तर पर और तंत्रों के स्तर पर हमने बांटा जीवों को। अब जो हम दूसरा देख रहे हैं वो है परिसंचरण तंत्र, यानी कि जो परिसंचरण तंत्र पाया गया है वो कैसा है, खुला है या बंद है, ठीक है, क्लोज सिस्टम है या ओपन सिस्टम है। तो इसके आधार पर जंतुओं को दो समूह में बांटा गया। पहला है खुला परिसंचरण तंत्र यानी कि ओपन।
ठीक है, तो इस तरह के जीवों में क्या होगा, जो रक्त का संचरण होगा उसमें कोई भी नलिका नहीं होगी, कोई वाहिनी नहीं होगी, वो ओपनली क्या हो रहा है, ब्लड का फ्लो हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर रक्त कोटरों में भरा होता है, मतलब इस तरह के कुछ कोटर्स होते हैं, लेकिन यहाँ पर देखो वाहिनियां नहीं निकली हुई, ये इस तरह की नलिकाएं नहीं है, ऐसे कोटर है और यहीं पर ही क्या है, ब्लड जो है कलेक्ट, मतलब यहाँ पर इकट्ठा हुआ हुआ है, अक्यूमुलेट हुआ हुआ है, जिसमें कोशिकाएं व ऊतक दबे रहते हैं। और यहाँ पर क्या है, कुछ कोशिकाएं हैं, सेल्स होते हैं या टिश्यूज होते हैं, जिसके द्वारा खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल है अकशेरुकी जंतु, यानी कि अकशेरुकी जंतु जो होते हैं उसमें किस तरीके का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, क्वेश्चन आ सकता है। तो आपके पास क्या आंसर आएगा कि इस तरह के जंतुओं में खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। आपसे पूछा जाए कि खुला परिसंचरण तंत्र और बंद परिसंचरण तंत्र में क्या डिफरेंस है, तो खुला परिसंचरण तंत्र क्या है, उसमें कोई भी रक्त वाहिका या नलिकाएं नहीं पाई जाती है। जो रक्त है वो किसमें, कोटरों में होता है, वहाँ पर कोशिकाएं पाई जाती है, कुछ ऊतक पाए जाते हैं, जिसके द्वारा वो क्या सब होता है, रक्त का संचरण होता रहता है और यही क्या कहलाता है, खुला परिसंचरण तंत्र कहलाता है। अब हम देखते हैं कि बंद परिसंचरण तंत्र क्या होता है। डेफिनेटली इसमें क्या होगा कि कोटरों में तो है, लेकिन जो रक्त का प्रवाह होगा वो कैसे होगा, नलिकाओं के द्वारा होगा, वाहिनियों के द्वारा होगा। तो परिसंचरण के लिए यहाँ पर क्या है, धमनियां हैं, शिराएं हैं, ये पाई जाती है, यानी कि हम कहें कि रक्त नलिकाओं में रहता है, वहां पर कोटरों में था, यहाँ पर क्या होगा, रक्त नलिकाओं में है, यानी कि देखो एक क्लोज सिस्टम हो गया ना। मैंने अभी डायग्राम बनाया था, अब यहाँ से जो है ब्लड का फ्लो हो रहा है, लेकिन वहां पर क्या था, इस तरीके से कोटरों में जो है वो ब्लड जा रहा था और कोशिका और ऊतकों द्वारा वो क्या हो रहा था, परिसंचरित हो रहा था। लेकिन यहाँ पर प्रॉपर एक क्लोज सिस्टम है, नलिकाएं बनी हुई है, वाहिना बनी, वाहिनी बनी हुई है और इसके द्वारा जो रक्त है वो फ्लो कर पा रहा है। ठीक है, क्लियर है? तो दोनों में चीज़ों में डिफरेंस समझ में आ गया। तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा, कशेरुकी जंतु होगा। अब हम देख रहे हैं कि सममिति, सममिति यानी कि, कि सिमेट्री क्या है इसकी, है ना। सिमेट्री कैसी है, जैसे कि ये एक शेप है और आप इसको काट रहे हो तो क्या ये दो भागों में विभाजित हो पा रही है, है ना। किस तरीके से यदि मैं यूं काटूंगी तो भी ये हो पा रही है। तो इस तरह की सममिति और असममिति के आधार पे भी हम बांट रहे हैं। तो सममिति में हम देखेंगे दो तरह की होती है, तीन तरह की सॉरी, है ना। असममिति, तो असममिति में क्या है कि जब जंतु को किसी भी केंद्रीय भाग से, है ना, यानी कि जिस तरीके से मैंने यहाँ केंद्रीय भाग से काटा है तो ये तो क्या है, सममिति वाला है, यानी कि तो डिवाइड हो गया। अक्ष से गुजरने वाली रेखा दो बराबर भागों में विभाजित नहीं कर सकती, यानी कि जब हम किसी भी जीव को या हम कहें कि जंतु को उसके केंद्रीय भाग से विभाजित करें तो वो दो बराबर भागों में नहीं बट रही है। तो इस तरह की जो सममिति है <coughs> वो कैसे कहलाएगी? असममिति कहलाएगी। ठीक है, फिर हम देखेंगे द्विपार्श्व सममिति। द्विपार्श्व यानी कि जो दो बराबर भागों में बढ़ जाए, कैसे हो जाएगी? दो बराबर भागों में बढ़ जाए जब उसको हम उसके केंद्रीय भाग से या केंद्रीय अक्ष से काटते हैं। ठीक है, जब किसी जंतु को एक ही अक्ष से गुजरने वाली रेखा द्वारा, एक ही अक्ष से गुजर रही है यानी कि एक ही पॉइंट से गुजर रही है और वो दो समरूप, समरूप यानी कि समान आकार है ना, हम बोलते हैं मतलब सेम शेप्स होनी चाहिए। जब उनको हम, जैसे मान लीजिए कि ये है, सॉरी एक राउंड शेप है और ये अक्ष है, है ना, एक ही बिंदु से अपन काट रहे हैं और वो दो समान भागों में कट रहा है, है ना, तो इस तरह की जो शेप हो जाएगी वो कैसी हो जाएगी, कैसे हो जाएगी? द्वि द्विपार्श्व समिति, यानी कि दोनों का जो पार्श्व होगा, जो दो मतलब भाग बनेंगे वो दोनों आपस में कैसे होंगे? समरूप होंगे। क्लियर है? फिर आ गई अरीय समिति। अरीय समिति जब किसी भी केंद्रीय अक्ष से गुजरने वाली रेखा प्राणी के शरीर को दो समरूप भागों में विभाजित करती है। अब यहाँ पर और इसमें क्या डिफरेंस है? देखो बच्चों, जब हमने यहाँ बोला कि जब किसी जंतु को एक ही अक्ष से, यानी हमने एक अक्ष लिया और उससे हम काट रहे हैं, यहाँ पर क्या बोल रहा है, जब किसी भी केंद्रीय अक्ष, किसी भी, यहाँ अपन ने एक कॉमन पॉइंट रखा है, जबकि यहाँ पर अपन किसी भी केंद्रीय अक्ष से उसको क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, तो गुजरने वाली जो प्राणी के शरीर की, जैसे बेसिकली ये जो डायग्राम है ना बच्चों, ये किसको फुलफिल कर रहा है, अरीय समिति। मतलब अपन इसको किसी भी केंद्र अक्ष से काट रहे हैं और ये समान भागों में विभाजित हो रही है, है ना। लेकिन यहाँ पर अपन क्या कर रहे हैं, इस तरीके से देखो, ये जो होगी ना वो होगी द्विपार्श्व, यानी कि ये जो एक भाग ये है ना और एक भाग ये, और ऐसे ही अपन कर रहे हैं तो एक भाग ये और एक भाग ये। आया क्लियर है? अभी अपन डायग्राम के द्वारा ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। देखो ये क्या हो रहा है, जब अपन अरीय समिति, देखो असमिति में तो डिवाइड ही नहीं होगा तो अपन उसका डायग्राम नहीं बना रहे, बट जो अरीय समिति है, अरीय समिति में हमने देखो क्या बोला था, जो अरीय समिति है किसी भी केंद्रीय अक्ष से, है ना, किसी भी केंद्रीय अक्ष से, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर आपको कोई केंद्र दिख रहा है पर्टिकुलर? नहीं दिख रहा। हम इसको यहाँ से भी काट रहे हैं, हम इसको यहाँ से भी काट रहे हैं, हम इसको यहाँ से भी, देखो कोई भी अक्ष, एक अक्ष यहाँ पर आ गया, एक अक्ष यहाँ आ गया, इस तरीके से अक्ष चेंज हो गए, डिफरेंट अक्ष हो गए। लेकिन जब अपन इस क्रैब को काटेंगे तो यहाँ पर जो अक्ष है वो क्या है, सेम है। तो यहाँ पर ये क्या हो गए, एक भाग ये हो गया और एक भाग ये हो गया, तो ये क्या हो गया, द्विपार्श्व सममिति हो गई। और इसी तरीके से जब हम इसमें देखेंगे कि कोई भी अक्ष से काट रहे हैं अपन, तो ये क्या कहलाएगी, अरीय सममिति कहलाएगी। क्लियर है चीजें?
फिर हम देख रहे हैं कि द्विकौरक एवं त्रिकौरक संगठन क्या है, कि द्विकौरक और त्रिकौरक कौरक यानी कि जब कोई भी जनन जो है, मतलब जनन अंग है वो कितनी आ, मतलब कह रहे हैं कितने स्तर से बना हुआ है, मतलब उसमें बाह्य स्तर, अंतः स्तर या फिर तीन स्तर पाए जा रहे हैं। यदि हम द्विकौरिक की बात करेंगे तो दो स्तर होगा, बाह्य स्तर और अंतः स्तर। हम जब त्रिकोरिक के स्तर बात करें तो त्रि यानी कि तीन, है ना, देखो द्वि यानी कि टू और त्रि यानी कि थ्री, है ना। तो थ्री कौरिक यानी कि जो सॉरी त्रिकौरिक है इसके अंदर थ्री लेयर्स पाई जाएगी, जिसमें हम एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म की बात करते हैं, यानी कि अंतःस्तर, बाह्य स्तर और मध्य स्तर के बारे में बात करते हैं। तो द्विकोरिक में विकास के दौरान दो जनन स्तरों, देखो दो जनन स्तर आ गए ना, एक्टोडर्म और एंडोडर्म से विकसित होने वाले जंतु जो हैं वो द्विकौरिक कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? द्विकौरिक कहलाएंगे, जैसे कि पॉरीफेरा और सिलेंट्रेटा। अभी अपन सारे वर्ग आगे जाकर के जब नए नए भाग आएंगे तो हम पढ़ेंगे पॉरीफेरा क्या है, सिलेंट्रेटा की क्या क्वालिटीज है, ये सब हम देखेंगे। त्रिकौरिक विकास के दौरान तीन जनन स्तर एक्टोडर्म, एंडोडर्म एंड मीजोडर्म, ठीक है, आई ऑलरेडी टोल्ड यू, से विकसित होने के कारण जो जंतु है वो क्या कहलाएंगे? त्रिकौरिक कहलाएंगे, जैसे Platyhelminthes, Annelida, Mollusca, Arthropoda and Chordata. Clear हो गई? तो इस तरीके से ये देखो, ये जो डायग्राम दिख रहा है, यहाँ पर जो ये लेयर है, एक हो गई बाह्य त्वचा, एक हो गई अंतः त्वचा। लेकिन जब अपन त्रिकोरिक की बात करेंगे तो बाह्य त्वचा, अंतः त्वचा और एक है हमारी ये मीजोडर्म यानी कि मध्य स्तर। इस तरीके से आज हमने देखा कि जब प्राणियों का वर्गीकरण किया गया तो उनका आधार लिया गया शारीरिक संगठन। फिर हमने देखा शारीरिक संगठन के, के अंदर क्या क्या देखा कि किस तरीके से वो कोशिकाओं का बना हुआ है, ऊतकों का बना हुआ है या अंग तंत्र का बना हुआ है। फिर हमने देखा परिसंचरण तंत्र खुले तरीके का है या बंद तरीके का है। फिर हमने देखा कि उनकी सममिति कैसी है, असममिति है, अरीय सममिति है या फिर द्विपार्श्व सममिति है। फिर हमने देखा कि जो जनन स्तर उनका जो बना हुआ है वो किस तरीके का बना है, द्विकोरक बना हुआ है या त्रिकोरक। इस तरीके से हमने ये डिफरेंट डिफरेंट जो है आधार लेकर के, बेसिस लेकर के प्राणी जगत को वर्गीकृत किया है। अब नेक्स्ट पार्ट में हम क्या करेंगे, संघ स्टार्ट करेंगे कि कौन से संघ की क्या-क्या क्वालिटीज़ है। तो आपको क्या करना है, जैसा कि मैंने बताया है और हमेशा मैं कहती हूँ नोट्स प्रिपेयर करना है तो करना ही है, ठीक है। डायग्राम देखने हैं, विद एग्जाम्पल्स देखने हैं, तो फिर हम जब नए पार्ट के साथ में मिलेंगे तो ये चीज़ें क्या होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए, ताकि हम आसानी से बिना किसी संदेह के आगे बढ़ सके। फिर मिलते हैं नए पार्ट के साथ। Thank you.